नमस्कार दोस्तों, गन्ने की फसल में या हल्दी की फसल में निराई गुड़ाई के लिए, मिट्टी चढ़ाने के लिए या खरपतवार निकालने के लिए बैक रोटरी बड़े काम की चीज है। लेकिन बैक रोटरी को खरीदते वक्त कुछ चीजों का ध्यान रखना जरूरी है ताकि वो लंबी चले और किसानों को आसानी हो। इसी बारे में मेरे साथ है एस राजा, जो आपको बताएंगे कि किसान जब बैक रोटरी खरीदें तो किन किन बातों का ध्यान रखें ताकि बैक रोटरी ज्यादा माइलेज दे और लंबे समय तक काम करे। तो चलिए शुरू करते हैं। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये है बैक रोटरी। बैक रोटरी का मतलब क्या रहता है, आगे इंजन होता है, टायर इसके साथ चलते हैं और पीछे इसका बैक रोटरी चलता है। इसको चलाने के लिए कोई भी टायर निकालने की आवश्यकता नहीं है, ये टायरों के साथ ही चलता है। अब लेने से पहले जो आपने बातों का ध्यान रखना है, सबसे पहले आता है इसका इंजन। इंजन का ये देखना है कि ये कहाँ का बना हुआ है, किस प्रकार से सही बना हुआ है और कितने एचपी का है। अगर आपने मान लीजिए 10 एकड़ का कार्य करना है, हल्दी का करना है, गन्ने का करना है, कोई भी कार्य करना है, तो कम से कम इसके इंजन की जो जरूरत है वो 10 एचपी की होनी चाहिए। तो ये हमारे जो इंजन लगा रखा है यहाँ पे, ये 10 एचपी का टर्बो लगा रखा है। कई मेरे किसान भाइयों का सवाल होता है कि ये टर्बो क्या होता है भाई। टर्बो का मतलब ये नहीं है कि इसमें कुछ अलग से लगा दिया गया। इसके अंदर जो इसका ब्लॉक है, जो पिस्टन है, जो इसके रिंग है और नीचे का क्रैंक है, उसकी स्ट्रोक को इंजन में इस प्रकार से फिट किया जाता है, इस तरीके की टेक्नोलॉजी फिट की जाती है कि जब ये खेत में कार्य के लिए तैयार करें तो आपको किसी भी प्रकार की ईंधन की खपत ज्यादा ना हो। इंजन की खपत कम करने के लिए लेने से पहले ये जरूर देखना है कि इंजन की जो पावर है वो कितनी है। उसके बाद हमने इंजन में ये आमतौर पे 3.5 लीटर का टैंक होता है, जहां पे ये 5 लीटर का दिया हुआ है, जिससे कि आपको बार-बार इसमें पेट्रोल भरने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, आगे हमने इसके ये बम्पर लगा दिया है। बम्पर का मतलब क्या है कि अगर आपका खेत में चल रहे हैं, आगे से कोई दीवार आ जाती है या कहीं पे परेशानी है तो रोटरी उसके साथ लग के टच होके आपका किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। उसके बाद इसमें जो गियर बक्स लगा, इंजन के साथ गियर बक्स का भी उतना ही कार्य है जैसे कि इंजन का है। गियर बक्स ने इंजन को पावर लेके पीछे की रोटरी चलानी है। जब ये लेना है, ये कम से कम 2 लीटर गियर वाला होना चाहिए। मान लीजिए हमने इंजन 10 का लगा दिया और गियर छोटा लगा दिया, वो इंजन की पावर तो है लेकिन गियर की पावर नहीं है। गियर की पूरी पावर ना होने के कारण ये चलने में असमर्थ हो जाएगी। इन बातों का आपने खास ख्याल रखना है। उसके बाद ये टायर आ जाते हैं। कई किसान भाइयों के जो टायर होते हैं वो छोटे बड़े ले लेते हैं। जब तक ये सही टायर नहीं होंगे और इसकी जो गुड्डी है वो ट्रैक्टर जैसी नहीं होगी जैसे ट्रैक्टर का आगे का चक्का रहता है। लेकिन भाई ये ट्रैक्टर नहीं है, ये बैक रोटरी है। और इस बैक रोटरी के क्या-क्या फायदे हैं पहले मैं वो भी बताऊंगा, पर आपको जो सावधानी रखनी है पहले वो बताऊंगा जो आपने लेने से पहले रखनी है। इस बैक रोटरी में यहाँ पर सबसे पहले ये एक यहाँ पे क्लच दिया हुआ है, इसका मतलब ये है, मान लीजिए आपका गन्ने का खुड 500 फीट लंबा है और आप इसे हाथ भी नहीं लगाना चाहते, सिर्फ मात्र इस लीवर को पीछे खींचिए और ये अपने आप चलती रहेगी। इसका ध्यान रखना है लेने से पहले कि लीवर इसमें है या नहीं है। उसके बाद इसका जो हैंडल है, ये हैंडल का एक लीवर है, इसको घुमाने के लिए ये 360 डिग्री पर घूमता है। किसी भी प्रकार कहीं भी इसे आप ले जा सकते हैं, किसी भी प्रकार सीधा कर सकते हैं, किसी भी प्रकार दाएं और बाएं इसे हम मोड़ सकते हैं। सबसे बात इसके जो गियर हैं, इंजन के लिए जो गियर बने हैं, जो गियर बक्स में चलते हैं, ये तीन हैं, तीन गियर बक्स अलग से चलते हैं। उसी तरीके से ये बैक रोटरी का लीवर है, जो बैक रोटरी का लीवर है, मान लीजिए आपने पहले गियर में चलाया तो इंजन की स्पीड है जो स्लो रहेगी और इंजन के साथ रोटरी की स्पीड भी स्लो रहेगी। अगर मान लीजिए हमने दूसरा गियर लगाया तो इंजन की स्पीड ज़्यादा हो जाएगी और साथ में इसकी रोटरी भी की स्पीड बढ़ जाएगी, तीसरे में उतना और तेज हो जाएगा और इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। चौथा, यहाँ पे ये एक क्लच दिया गया है, कोई भी गियर हमने डालना है, सिंपल एक थोड़ा सा क्लच दबाना है और ये बैक रोटरी हो जाएगी। फिर इसका जो रिवर्स गियर है, यहाँ पे सब कुछ न्यूट्रल करके सिर्फ जे पीछे को करना है और ये रिवर्स गियर लग गया। रिवर्स गियर ऊपर की तरफ होना चाहिए, अगर ये नीचे की तरफ है तो ये पूरा काम नहीं कर पाएगी। उसके बाद जो खास बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मान लीजिए चलते चलते ये आपको प्रॉब्लम हो गई है, कोई भी परेशानी आ गई है, ये एक यहाँ पे ऑटोमेटिक इमरजेंसी स्विच दिया गया है, आपने मात्र इसको ऐसे करना है और ये स्विच तुरंत काम करेगी और बैक रोटरी आपकी तुरंत वहीं पे बंद हो जाएगी। उसके बाद रोटरी लेने से पहले जो खास ख्याल रखना है, कई भाई क्या करते हैं गन्ने के काम के लिए उनका जो खुड होता है वो होता है बाईस का, लेकिन वो रोटरी बड़े ले लेते हैं। कई भाइयों ने ये खन्ना बीज रखा है छब्बीस पे, कई बत्तीस पे, कई छत्तीस पे, कभी अड़तालीस पे। जो अड़तालीस वाला है वो टंच विधि से लगाया जाता है। तो हमने इसके लिए क्या किया है, पर सभी को ही करना चाहिए। यहाँ पे जो रोटरी लगा है अगर बाईस इंच में है तो ये रोटरी अठारह इंच में चलेगी। अठारह इंच में कोई भी बैक रोटरी अठारह इंच में नहीं चलती। ध्यान रखिएगा, पहले जहां से भी लेना है उन्हें बताइएगा कि गन्ने का खुड आपका कितना है, टंच विधि से है या कौन से साइज पे है। उसके बाद हमने ये बैक रोटरी का एक और समाधान कर रखा है। इस बैक रोटरी की जो लंबाई है, चौड़ाई है, ये सही चार फीट की की हुई है। मान लीजिए आपको चार फीट की भी ज़रूरत है, आपको छत्तीस की भी ज़रूरत है, आपको चौबीस की ज़रूरत है, आपको अठारह की ज़रूरत है, तो इसमें हमने इस प्रकार से ये जंतर बनाया है। ये देखिए, अगर छत्तीस अड़तालीस पे चलाना है तो ये चलेगी। मान लीजिए आपने इसे छत्तीस पे करना है, एक मात्र ब्लेड इधर का खुल जाएगा यहाँ से, एक मात्र ब्लेड यहाँ से खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ के जो नट दिए गए हैं बड़ी आसानी से आप खोल सकते हैं, पीछे के नट भी खुल जाएंगे और ये समीप आ जाएगा। रोटरी उसी तरीके से रहेगी, ये अड़तालीस पे छत्तीस हो जाएगी। इसी प्रकार आप करना चाहते हैं चौबीस पे तो अगले नट खुल जाएंगे, उसी प्रकार यहाँ से एक एक ब्लेड और निकल जाएगा। जब ब्लेड निकलेगा तो ये छत्तीस हो जाएगी, और ब्लेड निकलेगा चौबीस हो जाएगी, और ब्लेड निकलेगा तो ये अठारह हो जाएगी। जैसे हमने ये तैयार कर रखी है। आपको अलग अलग रोटरी लेने की जरूरत नहीं है।
एक ही रोटरी में सारा समाधान किया गया है ताकि मेरे किसान भाई को किसी भी प्रकार की परेशानी ना आ सके। मेरी किसान भाइयों से एक ही प्रार्थना है कि जिस भाई को सच में बैक रोटरी की ज़रूरत है वो ही बैक रोटरी ले, जिनको सेंटर रोटरी की ज़रूरत है वो सेंटर रोटरी ले, जिनको बैक रोटरी की ज़रूरत है वो बैक रोटरी ले। बैक रोटरी का जो मेन मकसद है, ये यहाँ पे टायर चलते हैं और पीछे रोटरी चलती है। उसके बाद मान लीजिए आपने ये कहीं से भी ले ली, ऐसा नहीं है कि आपने एस राजा से ली, कहीं से भी ले ली, तो इन बातों का ध्यान रखोगे तो ये ज़िंदगी भर आपकी रोटरी खराब नहीं होगी और अच्छे से चलेगी। सबसे पहले जब भी आप कहीं से भी लेते हैं, आपके घर पे ये पहुंच गई, इसको असेंबल करने से पहले इसमें ये ऑयल जो होता है, इंजन ऑयल, वो चेक करना है। चेक करने के बाद अगर इसमें कम है तो वो ऑयल डाल लेना है। डालने के बाद हर रोज चलाने से पहले इसका ऑयल चेक करना है, गेज दी हुई है। स्टार्ट करने से पहले चेक करिएगा, ऐसे नहीं आपने स्टार्ट कर लिया बाद में चेक करेंगे तो इसमें ऑयल पूरा दिखाई नहीं देगा। ये सबसे बड़ा पॉइंट है। उसके बाद जो इसका एयर क्लीनर है, आमतौर पे जब भी ये खेत में चलता है, किसान भाई इसे चलाते हैं, इसमें मिट्टी चली जाती है, इसके अंदर मिट्टी चली जाती है। लेकिन हमने इन बातों का भी ध्यान रखना है, रोज चलाने से पहले इस एयर क्लीनर को ऐसे निकाल के इसको अच्छे से सफाई करना है और उसके बाद इसके जहाँ पे ये फिल्टर लगा हुआ है इसको ऐसे बाहर निकालिए। बाहर निकालने के बाद इसको अच्छी वाली साफ कपड़े से साफ कर दीजिए और इसकी कोई भी ऐसी नहीं है जिससे कि आपको किसी भी परेशानी का सामना करना पड़े। अगर इन बातों का ख्याल रखेंगे तो आपकी ये मशीन समय, बहुत समय, सालों साल चलेगी और अच्छी चलेगी। सबसे बड़ी बात, इसमें जो इंजन ऑयल डलता है वो एक लीटर डलता है। जब भी इसकी सर्विस करनी है, हमारे इंजीनियर आपको बताते रहेंगे, तो इसकी सर्विस के समय इसमें एक लीटर इंजन ऑयल डालना है और गियर की सर्विस करने के समय दो लीटर गियर ऑयल डालना जरूरी है। ये चेक भी करते रहना है और इसको सही ढंग से उपयोग में लाना है। तीसरी बात, इसके साथ हम ये साथ साथ मिट्टी चढ़ाने का जंतर, जो कि गन्ने के लिए और हल्दी के खेत के लिए बहुत ज़रूरी होता है, इसको हमने 18 इंच से लेकर 18 इंच से मिट्टी चढ़ाने तक लेके हमने ये 42 इंच तक बना रखा है। इसको भी छोटा बड़ा किया जा सकता है क्योंकि इसमें एडजस्टमेंट लगी हुई है। एक ही बार में दो काम होते हैं। मान लीजिए आपने ये टिलिंग भी करनी है, खतपर बाहर निकालना, साथ में दोनों तरफ मिट्टी भी लगानी है, दोनों यंत्र एक साथ चलेंगे और आपको परेशानी नहीं आएगी। उसके बाद इस बैक रोटरी पे खास तौर पर हल्दी के लिए ऊंचे बेड रहते हैं, उनको मिट्टी लगाना होता है उन बेडों पे। ये यहाँ पे डिच्चर दिए गए हैं, इसे डिच्चर बोलते हैं। ये रोटरी का साथ चलेगी ही चलेगी, साथ में डिच्चर भी चलेंगे। ये मिट्टी को बेड के बिल्कुल ऊपर तक लेके जाएंगे और आपको किसी भी प्रकार से ये नहीं है कि यहाँ से उठाई ऊपर फेंक दी, ये चलेगी खुद ब खुद, ये बेड पे ये इस रोटरी मिट्टी आपकी पूरी तरह से फेंक देगी। इस पे स्प्रे पंप भी लगता है, इस पे वाटर पंप भी लगता है। इस पे बैक रोटरी पे धान गेहूं की फसल काटने के लिए एक रिपर भी लगता है। मात्र करना क्या है, ये यहाँ से हम रोटरी खोलेंगे और जो भी अटैचमेंट आप लगाना चाहते हैं इसके साथ अटैच हो जाएगी, आपको कोई भी असमर्थता नहीं होगा। मात्र यहाँ पे लगे दो नट है जिससे रोटरी चलती है, उसी से सारा सामान चलता है। कई किसान भाई थक जाते हैं काम करते करते, तो उन्हें परेशानी आती है कि इसको चलाने के लिए कोई और दूसरा आदमी चाहिए या तीसरा आदमी चाहिए। बिल्कुल जरूरत नहीं है। जिनको ये जरूरत महसूस होती है, हमने यहाँ पे ये एक सीट बनाया है, मात्र उसकी रोटरी की हुक में जे वाला हुक एक पिन के साथ लगाना है तो ये, ये रोटरी भी चलेगी, साथ में सीट पे बैठ के भी कार्य होगा। हमने इसको इस प्रकार डिजाइन किया है कि बारिश में भी चले, धूप में भी चले, तो किसान को पसीना ना आए और वो बारिश में भीगे ना। ये बातें सारी ध्यान रख के फिर ही रोटरी खरीदेगा, इन बातों के बिना रोटरी नहीं खरीदेगा। सबसे जो लास्ट मेन पॉइंट है, कई किसान भाई इसे चार इंच में चलाना चाहते हैं, कई भी किसान भाई इसको छह इंच गहरा खोदना चाहते हैं, कई किसान भाई इसे आठ इंच में भी खोदना चाहते हैं। ये वो उनकी जरूरत को पूरा करेगी। यहाँ पे हमने एक लीवर दे रखा है, इस लीवर को बाहर की तरफ कीजिए, ऊपर की तरफ इसे करेंगे तो ये चार इंच चलेगी, नीचे की तरफ करेंगे छह इंच चलेगी। बिल्कुल गहराई आठ इंच तक करनी है तो ये नीचे की तरफ और कर देंगे, रोटरी का जोर नहीं लगेगा, इस पे कोई भी धुआं नहीं आएगा। कारण क्या है, इसमें जो इंजन लगा दिया गया है वो 10 एचपी का लगा दिया गया है। इसमें रोटरी आप 48 इंच की, 36 इंच की, 24, 18, पूरी 8 इंच की गहराई तक चलाइए। ये इंजन में इतनी क्षमता है कि इस रोटरी को चलाने के लिए इंजन असमर्थ नहीं होगा, आपके सारे कार्यों को पूरा करेगा, मेरे किसान भाइयों के कार्यों को पूरा करेगा। उसके बाद इसमें जो इंजन लगा हुआ है ये टर्बो है, मैं फिर बता देता हूँ, अलग से कोई टर्बो नहीं होता, इसे डिजाइन करने में ही फर्क है। इसका लाइनर, इसका ब्लॉक, इसका पिस्टन, इसका रिंग, कनेक्टिंग रॉड और इसका हेड, ये डिजाइन करने का ही फर्क है और इसका कोई फर्क नहीं है। इससे जो ईंधन की खपत है वो बहुत कम हो जाती है। ज्यादा से ज्यादा पूरा गहरा खोदने के लिए मान लीजिए हमने आठ इंच पे से कर दिया तो ये घंटे का मात्र एक लीटर पेट्रोल लेगा। छह इंच करते हैं तो 900 ग्राम लेगा, चार इंच करते हैं तो ये 800 ग्राम लेगा, क्योंकि इस पे जितना भी वजन डाल देंगे तो ये मरेगा नहीं, ये डूबेगा नहीं और ये धुआं नहीं लेगा। अब बात आती है कि इस रोटरी की कीमत क्या है। कीमत भाइयों इसकी एक लाख चालीस हजार रुपए है, जो बिना सेल्फ के है। बाकी सब इसमें वही विशेषताएं हैं, वही समानताएं हैं। और जो ये सेल्फ वाली है, मात्र इसमें एक सेल्फ ज्यादा लगा हुआ है और इसकी जो कीमत है वो एक लाख पैंतालीस हजार रुपये है। पर इसके साथ जो बैटरी लगती है, कंपनी से बैटरी नहीं आएगा भाई, रास्ते में टूट सकता है, फूट सकता है और इसका जो अंदर एसिड होता है वो मशीन पे आ जाता है। अगर वो एसिड मशीन पे आ गया तो इस मशीन की दुर्दशा हो जाएगी और आप कहेंगे किसान भाइयों कि यहाँ मुझे पुरानी मशीन भेज दी गई है। इसलिए मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, सेल्फ वाली लेंगे उसका बाकी का सब कुछ रहेगा, लेकिन बैटरी भाई साहब नहीं आएगी। बैटरी का जो आपने लेना है वो भी आपको डिटेल बताई जाएगी। मात्र सिर्फ मात्र 800 से 1000 रुपए में ये बैटरी आ जाएगी। सेल्फ भी चलेगा और इसका ये रस्सी खींचने वाला भी चलेगा। दोनों चीज इसमें पूरी अच्छे तरीके से चलेंगी। आपकी रोटरी अच्छी चलेगी और बेहतरीन चलेगी। जैसे आप परिणाम चाहते हैं, जितने आप परिणाम चाहते हैं, उसी प्रकार से ये रोटरी आपको सही परिणाम देगी। वाजिब कीमत में सही ये रोटरी मिलेगी, छोटी बड़ी वाली मिल जाएगी और इसके साथ कंपनी दो अटैचमेंट फ्री में भी देगी जिनकी कीमत चार हजार रुपए रहेगी, उसका कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। अगर वो अटैचमेंट आप नहीं लेना चाहते, आपके काम में नहीं है, नहीं लेना चाहते तो एक लाख पैंतालीस हजार सेल्फ और बिना सेल्फ एक लाख चालीस हजार में से वो चार हजार रुपए कम हो जाएंगे। अगर वो आपने अटैचमेंट नहीं लेनी, कुछ और लेना है, कंपनी से पूरा पीडीएफ आ जाएगा। जो भी अटैचमेंट आप पसंद करेंगे उसमें से वो चार हजार लेस करके बाकी के पैसे आपको बता दिए जाएंगे। हर चीज पारदर्शी होगी, कहां पर भी कोई भी पर्दे वाली बात नहीं होगी। ये राजा इंटरप्राइजेस है, पुरानी कंपनी है, आज तक किसी भी किसान के साथ इस प्रकार का कार्य नहीं होया कि उनको राजा इंटरप्राइजेस से दिक्कत हो। हाँ, अगर पुराने भी कोई कस्टमर हैं, उनको भी कोई परेशानी आ रही है, दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करिए, तुरंत वो परेशानी 24 घंटों में कंपनी से आपको समाधान मिलेगा और आपको किसी भी निराशा का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो दोस्तों, जैसा राजा जी ने बताया, बैक रोटरी खरीदते वक्त अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो बैक रोटरी लंबे समय चलेगी और आपको ज्यादा लाभ देगी। नंबर हमने दिया हुआ है, आप संपर्क कर सकते हैं। जुड़े रहिए Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।